लोक नृत्य ये दर्शाती है कि वहाँ के लोगों की विविधता ऐसी है और उनके विषय में अधिक से अधिक ये जानकारी भी देती है। कई सारे ऐसे आयोजन होते हैं जहाँ वो शादी विवाह का मौका हो या फिर बच्चे का जन्म, ऐसे तमाम आयोजनों पर लोक संगीत, लोक नृत्य की प्रस्तुति की जाती है और इसी में देखा जाता है कि भारत विविधताओं का देश है और इन्हीं विविधताओं में लोगों से संबंधित जो भी विषय की जानकारी होती है वो हमें मिलती है। समाज से जुड़े जो भी सभ्यता होती है, जो संस्कृति होती है, उसकी भी जानकारी मिलती है। सबसे खास बात लोक नृत्य की ये होती है कि जब भी ऐसे आयोजन होते हैं तो इन्हें परफॉर्म किए जाते हैं काफ़ी सुगमता के साथ, काफ़ी आसानी के साथ। और सबसे खास बात यह है कि ऐसे लोक नृत्य में जो सभ्यता और संस्कृति की हमें झलक देखने को मिलती है, चाहे वो पंजाब का भांगड़ा हो या फिर राजस्थान का घूमर या फिर असम का भी हो, तमाम आयोजनों पर हम देखते हैं कि इसमें सभ्यता और संस्कृति की पूरी झलक देखने को मिलती है। और दर्शकों, आज के बिहार बिहान के खास कार्यक्रम में हम लोक नृत्य पर ही चर्चा करेंगे और जानेंगे कि लोक नृत्य कैसे हम अपने समाज में हमारे जो एक अपने आप में ये जो अद्भुत कला है कैसे इसे संरक्षित किया जा सकता है। आज इसी विषय पर आधारित हमारा बिहार बिहान है और इसी विषय पर हम पूरी तरह से जानकारी भी लेंगे और इसकी महत्ता के बारे में भी जानेंगे। दर्शकों, हमारे कार्यक्रम की शुरुआत तो हो चुकी है, कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे और जानते हैं कि कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाते हैं अपने महात्माओं के सुविचार के साथ। आइए आगे बढ़ते हैं और अगले सेगमेंट की ओर जाते हैं और जानते हैं आज का विचार क्या है हम सभी के लिए।
महात्मा गांधी ने कहा था, जब मैं सूर्यास्त और चंद्रमा के सौंदर्य की प्रशंसा करता हूं, मेरी आत्मा उसके निर्माता के पूजा के लिए विस्तृत हो उठती है।
आज हम लोक नृत्य पर चर्चा करेंगे, काफ़ी सारी जानकारियां लेंगे और महत्व जानेंगे कि लोक नृत्य का महत्व क्या है। मैं बता दूं कि आज हमारे बीच जो खास मेहमान है वो है डांसर और कोरियोग्राफर जितेंद्र कुमार जी। बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे हमारे खास कार्यक्रम बिहार बिहान में आपका।
नमस्कार।
जितेंद्र जी, काफ़ी सारी बातें आपके बारे में करनी है, लेकिन दर्शकों में आपको बता दूं कि इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको देना चाहूँगा। न सिर्फ रचनात्मक लोक नृत्य इनकी शैली है, बल्कि न सिर्फ ये शौकीन है इसके, बल्कि कई सारे लोक नृत्य में, रचनात्मक लोक नृत्य में, लोक नृत्य में अहम योगदान के लिए इन्हें बिहार सरकार सम्मानित कर चुकी है। कई सारे सम्मान और अचीवमेंट्स इनके नाम है जो जरूर मैं आपको बताना चाहूँगा। लोक नृत्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए बिहार सरकार द्वारा अम्बपाली युवा पुरस्कार से ये सम्मानित किए जा चुके हैं और इसी के साथ मॉरिशस के प्रधानमंत्री द्वारा भी ये सम्मानित किए गए हैं जितेंद्र कुमार जी। और इनके अचीवमेंट्स की अगर बात की जाए तो दूरदर्शन के ग्रेडेड कलाकार भारतनाट्यम नृत्य में राष्ट्रीय जूनियर छात्रवृत्ति संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार से भी इन्हें कई सारे जो सम्मान है वो दिए गए हैं और भी कई सारे अचीवमेंट्स और पुरस्कार इनके नाम की शोभा बढ़ा रहे हैं। इनके बारे में और भी बात करेंगे, लेकिन शुरुआत से आपके बारे में जानना चाहेंगे जितेंद्र कुमार जी कि लोक नृत्य से आपका शुरुआत से ही लगाव रहा है और रचनात्मक शैली के लिए आप जाने जाते हैं।
जी।
कई सारे परफॉर्मेंस आप दे चुके हैं और विदेशों में भी आपकी डंका बजती है। तो जरूर पहले हम जरूर चाहेंगे कि बताएं कि लोक नृत्य के प्रति आपका जो रुझान है वो किस ओर बढ़ा, शुरुआत आपने कैसे की इसमें?
देखिए, रुझान बीज तो हमारे बचपन में ही अंकुरित हो गए थे, जब मैं अपने पिताजी की उंगली पकड़कर गांव में नाटक देखने जाता था। वहाँ नाटक देखने जाता था और जब घर लौटता था तो घर में ही कोयले से मूछ बना करके डिफरेंट डिफरेंट अभिनय किया करता था। कभी भाभी की साड़ी चुरा के पहन के लपेट के, और मेरे भाई लोग होते थे वो मिट्टी के बर्तन में नगाड़ा बनाते थे कागज़ को चिपका करके, और नारियल के तिनका से, झाड़ू के तिनके से नगाड़ा बजाते थे। तो ये बचपन की बात हमारे गांव में थी, लेकिन कुछ स्थितियां बदली और गांव से हम लोग शहर आ गए, पटना में आ गए। पटना में आने के बाद नाटक और डांस का कुछ होश नहीं था, लेकिन ये बचपन की बात मुझे कुछ याद है। यहाँ हमारी पान की दुकान हुआ करती थी, मेरे पिताजी पान की दुकान करते थे और मैं भी उसी पान की दुकान पे बैठता था। एक दिन अचानक गांधी मैदान में मैंने देखा कि कोई नाटक हो रहा है, नुक्कड़ नाटक बोलते हैं उसको। उसमें एक अभिनय करने वाले थे जो मेरे यहाँ पान खाने आते थे। तो मैंने उनको कहा कि भैया मुझे भी नाटक करना है, और वो मुझे ले आए नाटक में। उनके साथ तब से मैंने जो नाटक शुरू किया, तो पहले मेरा अभिनय से ही मेरी शुरुआत हुई है। इसमें कहा जा सकता है कि अभिनय से ही शुरुआत हुई है, और उस समय काफ़ी अभिनय किए। इनफैक्ट पटना दूरदर्शन जब खुला था 92 में, तो उस वक्त भी सबसे पहली टेलीफिल्म हमारी यहाँ पे टेलीकास्ट हुई थी 7 अगस्त उन्नीस सौ बानवे में। उस समय दूरदर्शन का ऑफिस बिस्कोमान में हुआ करता था, अशोक भान प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर थे, और ढलती शाम वो फिल्म मुझे याद है, मैंने कई दिन उसकी शूटिंग रिहर्सल करने के बाद उसका ये हुआ था। तो मैं एक अभिनेता के रूप में उस समय था और अभिनय में काफ़ी पेपर वगैरह में छपते रहते थे। उसी दौरान मुझे किसी ने कहा कि भाई अभिनय करना है, अभिनेता बनना है, तो तुमको नृत्य सीखना पड़ेगा। तो नृत्य सीखने के लिए फिर गुरु की तलाश करनी थी मुझे, और गुरु के रूप में मुझे मिले विश्वबंधु जी, जो बिहार के काफ़ी फेमस और उस समय के काफ़ी बहुत प्रसिद्ध नर्तक थे। तो उनसे जब मैं मिला तो वहाँ जैसे ही गया, वहाँ के संस्कार मैंने देखा, नृत्य को देखा, तो वहाँ जाने के बाद बस मेरी दुनिया सिर्फ नृत्य ही हो गई, अभिनय वगैरह सब समाप्त हो गया, बस सब कुछ गुरु के चरणों में ही रह गया फिर।
वहीं से मेरे लोक नृत्य की शुरुआत हुई।
जी, आपने अपने क्वालिफिकेशन में बताया है कि first division with distinction in six year Bharatanatyam by Pragya Sangeet Samiti Allahabad और इसी के साथ प्राचीन कला केंद्र चंडीगढ़ पे आपने डिप्लोमा भी लिया है उसमें। और इसके बारे में ज़रूर बताएंगे कि हालांकि ये नहीं है कि लोक नृत्य में क्योंकि आपने एक उच्च शिक्षा हासिल की है तो ये थोड़ा सा अलग इसमें देखने को मिल रहा है कि लोक नृत्य में अगर कोई उच्च शिक्षा लेता है तो ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि होती है, आपके लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो जो ड्यूरेशन रहा है, जो टाइम पीरियड रहा है आपका हाई क्वालिफिकेशन लोक नृत्य में प्राप्त करने का भरतनाट्यम हो उसमें, तो जरूर चाहेंगे इस दौरान किस तरह की जो बातें हैं, किस तरह के जो नृत्य हैं वो सीखने को मिलता था, किस तरह के जो अभ्यास हैं वो आप करते थे।
देखिए, लोक नृत्य तो बिल्कुल अलग चैप्टर है। लोक नृत्य हमारे विश्वबंधु जी सिखाते थे, लेकिन साथ ही साथ उनका कहना था कि नृत्य के क्षेत्र में आगे बढ़ना है तो कई सारे नृत्य विधाएं जिनके जानकारी होना आवश्यक है। तो उन्होंने मुझे कथक सीखने की भी प्रेरणा दी, भरतनाट्यम भी उन्होंने मुझे सिखाया और जितना स्वयं जानते थे उन्होंने सिखाया, उसके अतिरिक्त दूसरे गुरु के पास भी उन्होंने मुझे भेजा। तो मैंने भरतनाट्यम में वो डिग्री हासिल की। उन्होंने मेरे गुरुजी हमेशा ख्याल रखते थे मेरा कि डिग्री भी एक जगह पे इम्पॉर्टेंट होता है। हालांकि वो कभी डिग्री को महत्व नहीं देते थे, लेकिन फिर भी चूंकि वो मेरे करियर को ध्यान में रखते थे तो वो कहते थे कि बेटा सीखने के लिए क्वालिटी एक चीज़ है और डिग्री एक चीज़ है, तो जब डिग्री लेना हो तो क्वालिटी भी आवश्यक है और क्वालिटी आवश्यक है तो डिग्री भी आवश्यक है, इसलिए तुम इन दोनों चीज़ों पे ख्याल रखो। उसी का ख्याल रखते हुए हमने भरतनाट्यम में डिग्री हासिल की। भरतनाट्यम की शिक्षा हमने रामजीवन प्रसाद जी से हासिल की और आगे चल के भरतनाट्यम को अपडेट करने के लिए अभी बिहार की बहुत फेमस डांसर हैं वो, जिन्होंने कला क्षेत्र से सीखा है, उनके साथ मैं लगातार प्रैक्टिस में रहता हूँ, वो मुझे मार्गदर्शित करती हैं, सुदीपा घोष जी, उनके साथ भी मैं प्रैक्टिस में हूँ भरतनाट्यम में।
लोक नृत्य को आप किस तरह से परिभाषित करेंगे, इसका महत्व कितना ज़्यादा है और आप जो अपनी शैली के लिए जाने जाते हैं रचनात्मक लोक नृत्य में शैली को लेकर, उसके बारे में जरूर चाहेंगे बताइए।
देखिए, लोक नृत्य का इम्पोर्टेंस तो आ, हर राज्य में है, हर जगह पे है। लोक नृत्य जैसा कि है लोक आमजन, आमजन का नृत्य। जब भी आप खुश होते हैं तो आपका शरीर जो है नाचने का मन करता है, ये लोक नृत्य है। आज हमारे लोग खुशी में ऑर्केस्ट्रा बुलाते हैं, फिल्मी डांस देखते हैं, लेकिन आप देखिए गांव में जब शादी ब्याह होता है तो आज भी महिलाएं ख़ास देहात पे, अब तो देहात में भी बहुत कम बच गया है। मुझे याद है जब मैं छोटा था, मंडप होता है गांव में जब गड़ा जाता है तो सारी महिलाएं कंधे पे एक दूसरे के हाथ रखकर झूमर गाते हुए झूमते हुए नृत्य करती हैं। वो लोक नृत्य है हमारा। और इस तरह के बिहार में कितने सारे लोक नृत्य हैं अलग अलग ज़िलों में।
विडंबना ये है कि हमारे आज बच्चे जानते नहीं हैं इस लोक नृत्य को, दूसरी पीढ़ी तक हम लोग इस चीज़ को लेके नहीं आ पा रहे हैं। तो ये एक विलुप्त तो हो रहा है और ये चिंता की बात है, क्योंकि किसी भी देश को, किसी भी राज्य को, राज्य के विकास में वहाँ की संस्कृति बहुत मायने रखती है। हम लोग दूसरे देश की संस्कृति, दूसरे राज्य की संस्कृति की ओर भाग रहे हैं अपनी संस्कृति को छोड़ के। अभी आप फ़िलहाल की घटना देखिए, नवरात्र था अपने यहाँ, बिहार में कितने लोगों को पता है कि नवरात्र में हमारे यहाँ झिझिया होता है। बिहार के मिथिलांचल क्षेत्र में नवरात्र में झिझिया मनाया जाता है, लेकिन यहाँ पूरे बिहार में मैक्सिमम देखिएगा डांडिया नाइट हो रहा है। मैं ये नहीं कहता कि गुजरात का कल्चर नहीं करना, लेकिन गुजरात का कल्चर गुजरात के लिए है, अपने कल्चर को भी पहले कीजिए, अपना संस्कृति अनिवार्य है, उसके बाद आप दूसरा सीखने के लिए पूरा देश विदेश जहाँ जाइए सीखने के लिए पूरी दुनिया है आपके पास, लेकिन अपनी मिट्टी को छोड़िए मत, अपनी मिट्टी को पकड़े रखिए। अभी हमारी जो अलग शैली की आप बात कर रहे हैं, सृजनात्मक शैली की, वो शैली भी है, मॉडर्न है, आधुनिक है। वो उदय शंकर जी, आप नाम सुने होंगे, हिंदुस्तान के बहुत बड़े नर्तक उदय शंकर जी। हालांकि मैं केवल उनका नाम ही सुना, उनसे दर्शन नहीं हो पाए मेरे कभी। मैं अपने गुरुजी के माध्यम से उनको जान पाया, उदय शंकर जी और उनकी नृत्य शैली को, जो अपने आप में एक रचनात्मक नृत्य है। वो पूरा देश विदेश उन्होंने घूमा, सारे देश विदेश के नृत्य उन्होंने सीखे किए, लेकिन इतना सब घूमने के बाद उनको ज्ञान यही प्राप्त हुआ कि जो चीज़ उनके भारतीय चीज़ों में है, उनको विदेशी एक महिला ने बताया कि आपके भारतीय संस्कृति में जो चीज़ है, आप उदय शंकर जी उसको पकड़िए तो आप महान बनेंगे। और वो सचमुच यहाँ आके अजंता, एलोरा, खजुराहो सब जगह वो घूमे और भारतीय जितने भी नृत्य हैं, जितने लोक नृत्य हैं, जितने शास्त्रीय नृत्य हैं, सबका उन्होंने अध्ययन किया और उन सब का अध्ययन करने के बाद एक आधुनिक नृत्य शैली का विकास किया उन्होंने, जिसको आज हम लोग उदय शंकर रचनात्मक शैली के नाम से जानते हैं।
जी।
उसमें पूरा मॉडर्निज्म है, पूरा आधुनिकता है, लेकिन कहीं भी पाश्चात्य नहीं है, वो प्योर शुद्ध इंडियन है। वो हमारी शैली वही है कि अब हमारे ज़रूरी है कि हमारे जो लोक नृत्य, हमारे विश्वबंधु जी ने भी लोक नृत्य में सृजनात्मकता का श्रृंगार किया। मतलब एक लोक नृत्य तो वो है जिसको हम लोग मंचीय प्रदर्शन नहीं कर सकते, वो घरेलू प्रदर्शन के लिए ठीक है, लेकिन उसे रोचक बनाने के लिए उसमें कुछ न कुछ सृजन करना आवश्यक है, उसकी मौलिकता को रखते हुए, वही रचनात्मक नृत्य है। तो उस पर आप जितना नयापन ला सकते हैं, जितना सृजनात्मक डाल सकते हैं, उतना लोगों को अच्छा लगेगा, उतना लोगों का इंटरेस्ट बढ़ेगा उसमें देखने में। ये आज की पीढ़ी को समझाना होगा, बताना होगा।
जी, आपने बताया कि अपने गुरु के सानिध्य में आपने सृजनात्मक जो लोक संस्कृति है, लोक जो नृत्य है, वो सीखा और उसी को आप लगातार आगे एक परंपरा के तौर पर आगे बढ़ा रहे हैं।
जी।
जो बता अपने गुरु के बारे में कि किस तरह उनसे शिक्षा दीक्षा ली और कितने समय तक आप उनके सानिध्य में रहे हैं आप?
देखिए, मैं इस मामले में बहुत ही लक्की मानता हूँ अपने आप को कि आज के इस दौर में मैं ऐसा शिष्य हूँ जिसे सब कुछ गुरु कृपा से प्राप्त है। आज मेरे पास जो कुछ भी है, मैं गुरुकुल में रहा हूँ। बहुत जगह सिर्फ गुरु मिलते हैं, मुझे गुरु के साथ गुरु का पूरा परिवार मिला है और उनका सेवा करने का मौका मिला है। मैं आज भी उनके सानिध्य में हूँ और जो भी गुरु मिले हैं मुझे, चाहे मेरे अपने विश्वबंधु गुरु जी हों या आज मैं उन्हीं की वजह से अमला शंकर जी के पास भी गया जो उदय शंकर जी की पत्नी हैं और उनकी बेटी ममता शंकर जी के पास भी मैं आज हूँ। वहाँ भी मैं एक तरह से गुरु शिष्य परंपरा में भी हूँ। मुझे उतना ही प्यार मिलता है अपने गुरु से और मैं गुरु की उसका वर्णन नहीं कर सकता मैं कि मुझे कितना गुरु का आशीर्वाद प्राप्त है। मुझे गुरु मैं शब्दों से शायद नहीं बता सकता उसको।
जी। जितेंद्र जी, प्रोफेशन चाहे कुछ भी हो, कोई भी हो, जब तक उसमें श्रद्धा ना हो आप सक्सेस नहीं कर पाते हैं।
जी।
इससे लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, कितना तन मन से घुलना उसमें ज़रूरी हो जाता है अगर किसी प्रोफेशन में अगर आप ऊंचाई तक मुकाम पाना चाहते हो तो?
इसकी भी कोई लिमिटेशन नहीं है कि कितना तन मन धन, मतलब आप किसी चीज़ को पाने के लिए, देखिए एक छोटी सी मैं कहानी मैंने सुनी थी कि एक शिष्य है जो गुरु से मिला और बोलता है कि गुरु जी मुझे ईश्वर से मिलना है। बोला कि गुरु तुमको ईश्वर से मिलना है, बस गुरु जी ने उसका सर पकड़ा, पानी में डाल दिया और वो पूरा छटपटाने लगा अंदर। जब वो एकदम मरने की स्थिति में हो गया, बोला गुरु जी अब बाहर निकालिए, अब नहीं रह सकते हैं, तो बाहर निकाले। तो बोले कि इतनी बेचैनी तुम्हें है ईश्वर को पाने के लिए जितना तुमको अपने जान बचाने के लिए थी। यदि इतनी बेचैनी है तो तुम ईश्वर को पालोगे और इतनी बेचैनी नहीं है तो ईश्वर तुम्हें नहीं मिलेंगे। तो किसी भी चीज़ को पाने के लिए उतनी बेचैनी आवश्यक है, अदरवाइज उतनी बेचैनी आपके पास नहीं होगी तो जितनी बेचैनी होगी आपको उतना ही प्राप्त होगा।
जी, एक जुनूनियत होना चाहिए अपने अंदर।
एक जुनूनियत होना चाहिए।
जी।
मैं ये नहीं कहता कि मैंने बहुत कुछ पा लिया, लेकिन मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि मैं सफल हूँ। सफल इसलिए हूँ कि खुश हूँ, जिस भी मुकाम पे हूँ मैं यहाँ पे संतुष्ट हूँ और नित्य आगे बढ़ रहा हूँ, दिन प्रतिदिन आगे की ओर ही सोच रहा हूँ। कभी मैं ये नहीं सोचता हूँ कि नहीं अब मैं बहुत बड़ा हो गया, रुक गया, अब तो मुझे नहीं चाहिए, लेकिन नहीं, मैं प्रतिदिन आगे बढ़ रहा हूँ और जो कर रहा हूँ पिछले कदम से एक कदम बेहतर करने का प्रयास करता हूँ।
जी।
यही मेरी सफलता है।
जी जितेंद्र जी, कैसे आयोजन है, कैसे मौके पर आप डांस एज अ कोरियोग्राफर आपने अपनी जो भूमिका है वो निभाई, कई सारे ऐसे ओकेजन्स भी हैं, तो जरूर चाहेंगे बताएं उसके बारे में किस तरह की जो आयोजन है वो किए जाते हैं और वहाँ पर किस तरह का जो माहौल है बनता है, चाहे वो लोक नृत्य होता है, कोई फोक डांस होता है या फिर नृत्य की जो भी वहाँ पर शैली होती है, किस तरह का माहौल जो है वो देखने को मिलता है आपको?
देखिए, अभी तो माहौल पहले से काफ़ी बेहतर हो रहा है बिहार में। बहुत सारे आयोजन बिहार में अब है, बिहार में आयोजनों की कमी नहीं है। बिहार में राजगीर महोत्सव है, बौद्ध महोत्सव है, वैशाली महोत्सव है और ख़ुद हमारी संस्था जो सुरांगन संस्था है, बिहार की सबसे पुरानी संस्था विश्वबंधु जी के द्वारा स्थापित उदय शंकर महोत्सव, नृत्य महोत्सव का आयोजन हम लोग करते हैं ताकि हमारे बिहार के लोग भी सृजनात्मक नृत्य को जान सकें। और इन सभी आयोजनों में राजगीर महोत्सव हो, वैशाली महोत्सव में हो, लोक नृत्य का आयोजन होता है, शास्त्रीय नृत्य का आयोजन होता है। शास्त्रीय नृत्य में भी अभी बिहार में बहुत आगे बढ़ने की ज़रूरत है। बिहार में बहुत ज़्यादा शास्त्रीय नृत्य के लिए मुझे लगता है कि लोग अभी जागरूक नहीं हो पाए हैं। चाहे शास्त्रीय नृत्य हो या लोक नृत्य हो, लोग इसको करियर बनाने की ओर प्रेरित नहीं हो पा रहे हैं। मैक्सिमम अभिभावक जो हैं वो ये चाहते हैं, जैसे अभी हम लोग क्लास चलाते हैं तो अभी एग्ज़ाम है तो गार्जियन कहते हैं कि अभी एग्ज़ाम है सर, बच्चों को छोड़ दीजिए। वैसे बच्चों को भी जो बच्चे सिर्फ डांस के लिए पैदा हुए हैं, मुझे लगता है कि मैं उन गार्जियन को ये कहूँ कि जो बच्चे डांस के लिए पैदा हुए हैं उनको थोड़ा बच्चों को समझें कि वो बच्चे किस क्या करना चाहते हैं। यदि वो बच्चे डांस करना चाहते हैं तो उनको डांस के लिए छोड़ें। सप्ताह में एक दिन एक घंटे दो घंटे करने से उनकी पढ़ाई हैम्पर नहीं हो जाएगी। तो ये हमारे गार्जियंस का भी थोड़ा सा इसमें है कि उनको ध्यान रखना चाहिए कि कला के माध्यम से भी करियर बनाया जा सकता है। कला केवल मनोरंजन का माध्यम नहीं है, ये बदलाव का माध्यम है। ये समाज में बदलाव ला सकता है, ये जीवन में बदलाव ला सकता है और सब कुछ बदल सकता है, करियर भी बदल सकता है ये।
बिल्कुल, अब तो करियर के क्षेत्र में सुनहरे अवसर भी आ, मिल रहे हैं इस नृत्य के क्षेत्र में।
बहुत सारे अभी तो जो हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो लागू हुई है, इसमें सारे स्कूल में कला शिक्षक की बहाली होनी है, सभी में नृत्य शिक्षक, संगीत शिक्षक, अभिनय शिक्षक की बहाली होनी है।
जी।
तो अभी इतनी बहाली होगी कि हमारे पास उचित कलाकार नहीं है उसमें नौकरी के लिए। कलाकार को सिर्फ डिग्री लेकर ट्रेन होना अनिवार्य नहीं है, उसके लिए वो गुण, वो टैलेंट और वो डिग्री, दोनों तीनों चीज़ें साथ में लेकर चलना पड़ेगा। तो हम उन सभी युवाओं को भी कहेंगे कि जिनका भी रुझान डांस में है, जो भी सीखना चाहते हों, वो निश्चित रूप से सीखे, पूरे तन मन धन लगा के सीखें। लोग देखिए डॉक्टरी पढ़ाने के लिए विदेश में भेज देंगे, इतने पैसे खर्चा कर देंगे, लेकिन डांस के लिए वो खोजेंगे कि आसपास में सबसे नज़दीक स्कूल कौन सा है, सबसे सस्ता कौन सा सिखाता है। ये नहीं पूछेंगे कि सबसे बढ़िया टीचर कौन है, कहाँ है, वो कितना भी दूर क्यों ना हो, मैं वहाँ पे जाके अपने बच्चों को सिखाऊंगा। ऐसे विकास होगा कला का, यदि वो उचित शिक्षक को ढूंढ के उचित कला को सीख करके उन्हें सिखाएं तो कला का विकास होगा अपने राज्य में।
हम्म। जी, जितेंद्र जी, आपने ये बात कही, एक बात याद आया कि काफ़ी पहले से ये होता आया है कि जो बच्चे सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं, गार्जियन फुल सपोर्ट करते हैं उसका, चाहे वो सरकारी नौकरी में फोर्थ ग्रेड का जॉब ही क्यों ना हो, प्यून चपरासी का है जॉब क्यों ना हो, मतलब कि गार्जियन चाहते हैं कि बच्चे की नौकरी लग जाए। लेकिन वहीं जब बात कला संस्कृति पर आती है, डांस पर आती है, तो कहीं ना कहीं गार्जियन थोड़ा सा पीछे हटते हैं, हिचकते हैं। ये पहले की भी अवधारणा रही है और अभी भी लोगों की मानसिकता कहीं ना कहीं बनी हुई है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो क्या लगता है बदलाव कैसे होगा, चेंजिंग कैसे हो सकता है, कैसे जागरूकता लोगों के बीच है?
चेंजिंग वैसे होगा जैसे हमने लाया चेंजिंग। हमारे पिताजी भी तो यही चाहते थे कि पढ़ाई लिखाई करे, कुछ करे, या तो दुकान करे या फिर नौकरी करे। लेकिन हम लगातार उनके दुकान पर भी हमने उनका साथ देता रहा, पढ़ाई भी मैं करता रहा और चोरी छिपे हम अपने इस चीज़ को भी कायम रखते गए। एक दिन जब हम टीवी पर आ गए तब हमारे गार्जियन को भरोसा हो गया, हम उनको भरोसा दिलाने में सक्षम हो पाए कि हम ये कर सकते हैं और आज हम ये कर रहे हैं। तो जो बच्चे वाकई में जुनूनी हैं उनको ऐसा भी कुछ करना पड़ेगा,
जी, खुद आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी आप कुछ बदल पाएंगे और कहीं ना कहीं लोगों को भी आप बदल पाएंगे, उनके मानसिकता को भी आप बदल पाएंगे और एक क्रांति संपूर्ण कह सकते हैं कि आप क्रांति ला सकते हैं, चाहे वो कोई भी करियर, कोई भी क्षेत्र क्यों ना हो।
आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। जी।
जितेंद्र जी, आपने कई सारे परफॉर्मेंस दिए हैं, ज़रूर चाहेंगे उन परफॉर्मेंस के बारे में जो आप प्रदर्शित किए हैं कला के क्षेत्र में, उसके बारे में बताएं कहाँ कहाँ तक अभी आपने परफॉर्मेंस दिया है और लोगों का फीडबैक कैसा मिलता है जब आप परफॉर्मेंस देते हैं, उसके बाद किस तरह के जो रिएक्शंस हैं वो देखने को मिलते हैं, किस तरह की जो प्रतिक्रियाएं हैं वो देखने को मिलती है, उसके बाद किस तरह का जो प्रोत्साहन है वो आपको मिल पाता है?
देखिए, ईश्वर और गुरु की कृपा से अभी तक प्रदर्शन जहाँ पे किए हैं वो मेरा अच्छा ही रहा है। मुझे बहुत ही अच्छा दर्शकों का प्यार आशीर्वाद मिलता ही रहा है। प्रदर्शन की जहाँ तक बात है तो बिहार के सारे आयोजनों में मैंने प्रदर्शन किया। बिहार में जब भी कोई महत्वपूर्ण अतिथि आते हैं, राष्ट्रपति आते हैं या मॉरिशस के प्रधानमंत्री आए थे, तो उन सभी के स्वागत के अवसर पर मैक्सिमम टाइम हमारे कोरियोग्राफी की ही प्रदर्शन वहाँ पे होती है। एक बिहार गौरव गान है जो उसकी बहुत पहले रचना हुई थी, हमारे गुरुजी ने उनका निर्देशन किया था, बाद में उसको फिर कई लोगों और ने निर्देशित किया, फिर मैंने भी उसे निर्देशित किया है, बिहार गौरव गान। तो उस बिहार गौरव गान को लेके अभी तक लगभग तीन हज़ार प्रस्तुति उसकी हो चुकी है बिहार, भारत और भारत के बाहर मॉरिशस में भी। मॉरिशस के प्रधानमंत्री को तो वो प्रस्तुति इतनी अच्छी लगी कि वो हम लोगों को पूरा मॉरिशस के स्वतंत्रता दिवस पर उन्होंने पहला कार्यक्रम इसी को करवाया था।
क्या बात है।
और अभी लास्ट टाइम जब हमारे राष्ट्रपति, माननीय राष्ट्रपति आए थे तो उसके स्वागत में भी इसी कार्यक्रम की का चयन किया गया कि ये कार्यक्रम ही उसमें होगा।
इसके अलावा बिहार के सारे आयोजन, भारत के सभी जगहों से बुलावा आता है, वहाँ पे जाते हैं, मेरा प्रदर्शन होता है।
आपके अगर सम्मान और अचीवमेंट्स की बात की जाए तो एक लंबी इसकी फहरिस्त है मेरे हाथों में। आपने ये बताया भी था कि लोकनृत्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए आपको बिहार सरकार द्वारा अम्बपाली युवा पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है और भी कई सारे सम्मान हैं। अचीवमेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो दूरदर्शन के ग्रेडेड कलाकार भारत नाट्यम नृत्य में भी आपकी जो प्रस्तुति है वो देखने को मिलती है। बिहार गौरव गान में अहम आपका योगदान रहा है और जरूर चाहेंगे इसके बारे में और बताएं जो भी डिटेल्स है, अचीवमेंट से सम्मान है। और चूंकि बिना मार्गदर्शन के ये सब संभव नहीं हो पाता है, तो किनके मार्गदर्शन में आप आगे बढ़ें और किस तरह उन्हें आप याद करना चाहेंगे?
देखिए, हर व्यक्ति को आगे बढ़ने में मार्गदर्शन एक तो गुरु का होता ही है, उसके अलावा बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं उनके जीवन में जिनके मार्गदर्शन से उनके जीवन में एक मोड़ आता है।
जी।
हम्म, मेरे जीवन में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं विश्वबंधु जी के अतिरिक्त, जैसे एक तनवीर अख्तर साहब हैं, बिहार के बहुत बड़े रंग निर्देशक हैं। उनके साथ ही मुझे पहली बार नृत्य कोरियोग्राफी करने का काम मिला था और उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है। उनके मार्गदर्शन में रह के किस तरह आ, काम करना चाहिए। तनवीर अख्तर साहब हैं, पद्मश्री डॉक्टर शांति जैन हैं, सीताराम सिंह हैं और अभी हमारे हिंदुस्तान के रिपोर्टर है, मैं रिपोर्टर नहीं क्षमा चाहेंगे, हिंदुस्तान में आ, बहुत बड़े पद पर हैं आशीष कुमार मिश्रा जी ने। उन्होंने एक बार मुझे यूँ ही कहा था, ऐसे तो मैं बचपन से उनके साथ रहा हूँ, तो उन्होंने कहा एक बार कि जितेंद्र तुमको कुछ और सीखना चाहिए। तो उनकी ये बात मुझे बिल्कुल आ, दिल में उतर गई और उनकी इस बात को मानने के बाद मैं बिहार छोड़ के कलकत्ता चला गया डांस सीखने के लिए और उन्हीं की वजह से मैं आज ममता शंकर जी के पास दोबारा मिल पाया और अपने नृत्य के करियर को एक नया आयाम मैं दे पाया। मार्गदर्शक के रूप में हमारी एक बहुत अच्छी मित्र हैं सुदीपा घोष हैं, वो भी समय समय पे मुझे मार्गदर्शित करते रहती हैं। आ, और सबसे बड़ा मार्गदर्शक हमारा फैमिली है। हमारे पिताजी हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारी पत्नी है। हमारे बच्चे तो हमारे समालोचक हैं, मतलब जब भी मैं कोई डांस कंपोज करता हूँ तो मेरे सबसे पहले दर्शक और आलोचक दोनों वही होते हैं। वो सबसे पहले मुझे वही स्टार मार्क दे देते हैं कि डैडी ये one star, two star, three star, ये इस तरह का आपका कंपोजिशन है। तो मुझे सबसे पहला वहीं से मिल जाता है, अपने बच्चों से मिल जाता है। और बहुत सारे सपोर्ट हमारे फैमिली के हैं, फ्रेंड्स हैं, उन सभी लोगों का मैं इस इंटरव्यू के माध्यम से उनको प्रणाम करना चाहूँगा, उनको धन्यवाद करना चाहूँगा, जिनके भी माध्यम से मैं आज कुछ अच्छा कर पाता हूँ। और मार्गदर्शन में एक अहम योगदान होता है विकट परिस्थितियों का। जब आपके साथ कुछ निगेटिव होता है, जब कुछ नकारात्मक होता है, it means तभी कुछ सकारात्मक बदलाव होने के चांसेस होते हैं। मेरे जीवन में भी कब कई बार ऐसी घटनाएं घटी है जब मैं बिल्कुल नीचे की ओर जा रहा था और जब नीचे की ओर जाता हूँ तभी अचानक एक सकारात्मक ऊर्जा आती है। तो ये मैं इसे भी अपना मार्गदर्शक मानता हूँ, इन परिस्थितियों को अपना मार्गदर्शक मानता हूँ कि जब तक जीवन में विकट परिस्थिति ना आए तब तक बहुत अच्छी परिस्थिति भी नहीं आती है, फिर नॉर्मल परिस्थिति होती है।
बिल्कुल।
बहुत अच्छी परिस्थिति आने के लिए बहुत ख़राब परिस्थिति होना भी अनिवार्य होता है, ऐसा मेरा मानना है।
बिल्कुल। बिल्कुल। और विषम परिस्थितियों में ही वो तेज वो अंदर से निकलता है और कहीं न कहीं एक तरह से परीक्षा की वो घड़ी होती है। इस घड़ी में अगर आप पास हो गए तो वाकई में आत्मविश्वास और भी ऊपर होता है।
जी।
और आलोचना की भी आपने बात कही, तो जब तक आलोचक ना हो कलाकार अपने आप को और भी ज़्यादा निखार नहीं सकता है।
जी।
एक बात और है कि लोक नृत्य की हम बात कर रहे हैं, लोक नृत्य अपने आप में एक समृद्ध कला है, लेकिन कहीं ना कहीं हमें यह भी मानना पड़ेगा कि एक ये विलुप्ति के कगार पर भी है, क्योंकि लोग इसे भूलते जा रहे हैं। इस लोक संस्कृति को कहीं ना कहीं आज के जनरेशन लोग नहीं जानना चाहते या फिर जानना नहीं चाहते या फिर नहीं जान रहे हैं या फिर लोग उन्हें बता नहीं पा रहे हैं। कैसे इसे संरक्षित किया जा सकता है?
ये बहुत अच्छा सवाल है आपका और हम लगातार इस ओर प्रयास कर रहे हैं। देखिए, इसमें सरकार की भूमिका तो अहम है और सरकार ये कदम उनको उठाना भी चाहिए, लेकिन उनसे भी ज़्यादा ये अहम भूमिका हो जाती है हमारे जैसे कलाकारों के लिए कि ये इनिशिएट जब तक हम नहीं लेंगे, हम ये बात सरकार तक नहीं रखेंगे, हम सरकार से मांग नहीं करेंगे सपोर्ट की कि हम ये करना चाहिए।
हम्म।
इसके लिए हमें बनाना पड़ेगा, एक आउटलाइन बनाना पड़ेगा कि हम इसका संरक्षण और संवर्धन किस प्रकार से करें। इसके लिए कार्यशालाएँ आयोजित करनी चाहिए, इसके लिए आयोजन आयोजित करने चाहिए, लोकोत्सव, अधिक से अधिक लोकोत्सव का आयोजन होना चाहिए, गांव में भी शहर में भी। जितना अधिक से अधिक लोकोत्सव का आयोजन हो और उसमें बिल्कुल लोक नृत्य को, अपने बिहार के लोक नृत्य को प्राथमिकता देनी पड़ेगी। खोजना होगा कि कितने सारे लुप्त प्राय लोक नृत्य हैं, उनको मंच पर लाने के लिए वैसे वैसे कार्यक्रम की रचना करनी पड़ेगी।
हम्म।
तो ये हम कलाकारों का भी दायित्व बनता है, सरकार का भी दायित्व बनता है, इसके लिए प्रयास करना होगा, सबको मिलकर प्रयास करना पड़ेगा।
जी जितेंद्र जी, एक बात यह भी है कि आज के जो यूथ हैं, हिप हॉप हो या फिर बॉलीवुड, हॉलीवुड, मतलब कि इस तरह के जो भी कल्चर है ज़्यादा हावी हैं, लोग इस तरह की शैली पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, सीख रहे हैं, परफॉर्मेंस दे रहे हैं। कारण क्या माना जाए कि लोक नृत्य में इनका लगाव नहीं है या फिर ये रुचि लेना ही नहीं चाहते हैं इस तरह? कैसे इनकी रुचि बदले या फिर जो बदलाव है वो देखने को मिल सकता है, क्योंकि यूथ ही इसे बदल सकते हैं।
ये इसकी शुरुआत तो घर से ही होती है। आजकल बच्चे जैसे ही जन्म लेते हैं तो उनके हाथ में हम मोबाइल थमाते हैं। मोबाइल कुछ दिन पहले टीवी था तो टीवी पे भी हम लोग केवल वेस्टर्न म्यूजिक ही देखते थे। अभी बच्चों के हाथ में मोबाइल है, अभी हमारे बच्चे भी देखते हैं, बहुत सारे देखते हैं कि कोरियन वीडियोस देख रहे हैं, क्या वीडियोस देख रहे हैं। तो इसकी शुरुआत तो सबसे पहले घर से करनी होगी। हमें सबसे पहले वैसे चैनल्स देखने होंगे बच्चे जैसे ही छोटे बच्चे से जिस रूप में वो सुनेंगे उनको वही अच्छा लगेगा। तो हम बच्चे को ढीम ढाम का म्यूजिक शुरू से सुनाते हैं ताकि वो बच्चे उछलने लगें। हम बच्चों को शुरू से शास्त्रीय संगीत, शुरू से लोक नृत्य उनको नहीं दिखाते। यदि बच्चों को शुरू से वो दिखाने लगेंगे तो हमारे बच्चों को इसके अलावा दूसरा कुछ अच्छा नहीं लगेगा।
हम्म। जी।
उनको पहले इसका,
आदत दिलाना होगा।
हाँ, इसको उनको दिखाना पड़ेगा कि ये चीज़ें अपनी चीज़ें हैं, बाकी दूसरी सारी चीज़ें हैं। जैसे हमारे यहाँ संस्कृत है, लोग संस्कृत भूलते जा रहे हैं, संस्कृत को ऐच्छिक विषय के रूप में रखते जा रहे हैं, जबकि वो मूल है, हिंदी मूल है।
बिल्कुल। मूल है।
तो हमारी प्राथमिकताएं इंग्लिश बन गई है। इंग्लिश अनिवार्य है, रखना चाहिए, सीखना चाहिए वो। उसी प्रकार बाकी सारे डांस जिनको जो सीखना है सीखिए, लेकिन पहले अपने डांस को, अपनी संस्कृति को जानिए। ये हम हर एक व्यक्ति का दायित्व है, हर एक अभिभावक का काम है। अब अभिभावक खुद ही नहीं जानते हैं कि हमारे बिहार का लोक नृत्य क्या है। अभी बच्चों को स्कूल में पढ़ाना है, बच्चे शिक्षक खुद ही नहीं जानते हैं कि लोक नृत्य क्या है। जब मैं जजमेंट में जाता हूँ कहीं तो मुझे ये बड़ा दुख होता है देखकर कि बिहार के लोक नृत्य के नाम पे यदि स्कूल से बच्चे आते हैं तो कोई भी फिल्मी गाना उठा करके चले आते हैं, किसी भी तरह से चले आते हैं। तो इस पे बहुत काम करने की आवश्यकता है बिहार में लोक नृत्य और लोक संगीत को लेकर के।
जी।
संगीत में तो फिर भी बहुत हद तक ठीक है, लेकिन लोक नृत्य को लेकर बहुत काम करने की ज़रूरत है, बहुत ही भ्रांति है।
जी, एक मतलब पूरा परिवेश बनाने की आवश्यकता है, माहौल ढले उसके बाद ही उसमें सभी को रमा जा सकता है।
बिल्कुल।
जितेंद्र कुमार जी, लोक नृत्य से आप काफ़ी लंबे समय से जुड़े हुए हैं। कला संस्कृति विभाग अब जरूर जाना चाहेंगे इसके बारे में कि जो लोग लोक नृत्य में अपना करियर बनाना चाहते हैं, जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, उनके लिए कला संस्कृति विभाग बिहार का किस तरह मदद करता है, किस तरह आगे बढ़ाने का प्रोत्साहन के लिए काम करता है?
देखिए, कला संस्कृति विभाग उसके लिए मदद नहीं कर सकता करता है, लेकिन कला संस्कृति विभाग की कुछ योजनाएं हैं।
हम्म।
जैसे शिक्षा के क्षेत्र में है कि आप उच्च शिक्षा लेने के लिए कहीं जाना चाहते हैं तो कलाकार कल्याण कोष करके एक उनका पास है। इसके लिए कला संस्कृति
एक प्लेटफॉर्म क्या सरकार की तरफ से?
प्लेटफॉर्म यही है कि यदि बच्चे सीखे हैं तो उनको यूथ फेस्टिवल के माध्यम से वो मंच देते हैं कला संस्कृति विभाग।
जी।
लेकिन यदि करियर बनाना हो तो बच्चे को और बच्चे के अभिभावक को खुद ही आगे आना पड़ेगा।
हम्म।
पहले इस लोक नृत्य के लिए उनको उच्च शिक्षा ग्रहण करनी पड़ेगी, अच्छे गुरु के पास जाकर के अच्छे समय से देना पड़ेगा उनको। उसके बाद करियर खुद ब खुद उनके पास आएगा और कला संस्कृति विभाग खुद उनके पास आएगा। उनको किसी के पास मदद करने के लिए, मदद के लिए जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी, चलिए, आप इस कार्यक्रम में आए और लोक नृत्य को लेकर कई सारी जानकारी आपने दी, इसके महत्व के बारे में भी समझाया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जितेंद्र कुमार जी, हमारे खास कार्यक्रम आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।
तो दर्शकों, आज का हमारा कार्यक्रम का अंक आपको कैसा लगा खत लिखकर हमें ज़रूर बताएं, अपना रिएक्शन जरूर दीजिए और ख़त लिखने के लिए उठाएं कागज़ और कलम और लिखें हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at rate Gmail dot com.